हमारे आसपास कई तरह के जानवर होते हैं कुछ साइज में बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं और कुछ ज़्यादा ही छोटे होते हैं छोटे होने के साथ साथ ये इतने खुपसूरत होते हैं कि कोई भी इनके तरफ आसनी साकरशित हो सकता है आज हम ऐसे ही खुत्तों के कुछ परजातियों के बारे में बात करेंगे जो साइस में कुछ ज़्यादा ही छोटे है नंबर पांच पेपिलन पेपिलन है केसी नसिल का खुत्ता है जो बेल्जियम और फ्रांस देशों में पाये जाता है यह इसके कानों के आकार की वज़ा से बैटरफलाई डॉक के नाम से भी जाना जाता है इसके कान इसके खुबसूरती और बढ़ा देते हैं जिसकी वज़ा से इसके तरफ कोई भी आसनी साकरशित हो सकता है इसके लंबाई 7.8 इंचे से लेकर 11 इंचे तक होती है और इसका वजन 3 किलो से लेकर 4.5 किलो तक होता है इसकी उमर 12 से 15 साल तक की होती है यह असानी से लोगों के साथ गुल मिल जाता है नंबर 4 अफिन पिंस्चर अफिन पिंस्चर नाम के कुत्तों की यह परजाती जर्मनी में पाई जाती है यह अपने काले रंग और छोटे साईसी वज़ा से मंकी डॉक के नाम से भी फिमास है इसकी लंबाई 9 से 12 इंच होती है और वजन 3 से 6 किलो तक होता है वैसे तो यह कुत्ता शान सोबाओ का है लेकिन यह छोटे बच्चों के लिए खत्रा बन सकता है नमबर 3 जापाने स्चीन नाम सुनकर तो आप यह समझी गया होंगे कि गुत्ते की यह परजाती जापानों शायना में पाई जाती है इसकी लंबाई 8 से 11 इंच होती है और वजन देड़ किलो से लेकर 7 किलो तक होता है यह गुत्ता बहुत स्मार्ट है आप इसे जिस तरह ट्रीट करेंगे यह भी आपको वैसा ही ट्रीट करेगा अगर आप इससे दोस्ती करोगे तो यह भी आपसे दोस्ती करेगा और आपके साथ रहेगा और अगर आपने से misbehave किया तो यह आपके लिए खतरा बन सकता है नमबर दो यॉर्क्षर टेरियर यॉर्क्षर टेरियर नाम की गुत्ते की यहाँ पर जाती यॉर्क्षर और इंग्लेंड में पाई आती है यह गुत्ता यॉर्क्षर देश में अधिक चांत और मस्ती के मुड में रहता है पर इसे बच्चों से दूर रखने में ही भलाई है नमबर एक ची हुआ हुआ ची हुआ हुआ नाम की प्रजाती का यहाँ गुत्ता आज तक का सबसे छोटा गुत्ता है यहाँ मेक्सिको देश में पाया जाता है इसके लंबाई पांच से दस इंच और वजन देड़ किलो सो लेकर धाई किलो तक होता है ची हुआ हुआ नसल के सबसे छोटे कुत्ते के लंबाई तीन पाइंट आट इंच है और इस कुत्ते का नाम गिनिस वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी आ चुका है यह कुत्ता इतना छोटा है कि किसी भी इंसान के अतेली पर आराम साल सकता है वीडियो पसंद आए तो लाइक करना अपने दोस्तों के साथ शेर करना और इसे इंट्रेस्टिंग और नॉलेजबल वीडियो के लिए हमारे चैनल दो नॉलेजबुक के सब्सक्राइब करना